हेलो फ्रेंड्स, दोस्तों यदि आप भी अपना जीमेल आईडी का पासवर्ड को चेंज करना चाहते हैं, आप अपने जीमेल आईडी का पासवर्ड को भूल गए हैं तो उसे किस तरह से चेंज करते हैं उसके बारे में पूरा डिटेल से वीडियो बनाया हुआ हूँ। सो चलिए गाइस, हम अपने मोबाइल के जीमेल आईडी में चलते हैं। तो इस तरह से जीमेल वाले एप्लीकेशन में चले जाना है दोस्तों। उसके बाद यहाँ पर देखिए राइट साइड के आपके टॉप में दिख जाएगा कि जिस भी आप जीमेल आईडी में लॉगिन किए होंगे उस जीमेल आईडी को यहाँ से क्लिक कर लेना है प्रोफाइल में। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए गूगल अकाउंट का ऑप्शन हो जाता है, तो सिंपल इस गूगल अकाउंट वाले ऑप्शन में क्लिक कर लेना है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए होम है, पर्सनल इन्फॉर्मेशन है और यहाँ पर डेटा प्राइवेसी है, तो इसको लेफ्ट साइड में आपको स्लाइड कर लेना है, स्क्रॉल करना है। उसके बाद यहाँ पर देखिए सिक्योरिटी का ऑप्शन आ जाएगा, सिंपल से सिक्योरिटी वाले ऑप्शन में चले जाएंगे दोस्तों। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए ऊपर के साइड में इसको स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन आएगा आपको पासवर्ड मैनेजर। तो इस पासवर्ड मैनेजर वाले ऑप्शन में मैं जैसे ही क्लिक करता हूँ तो अब दोस्तों यहाँ पर देखिए पांच वेबसाइट या जो भी लिंक है उसका मैं यहाँ पर पासवर्ड सेव करके रखा हुआ हूँ। लेकिन दोस्तों मैं गूगल अकाउंट और जीमेल आईडी का पासवर्ड को यहाँ पर सेव करके नहीं रखा हूँ, तो यहाँ पर पासवर्ड मेरे को नहीं मिल रहा है। यदि दोस्तों आप लॉगिन करते समय जीमेल आईडी या गूगल अकाउंट को जब भी आप लॉगिन करेंगे तो वहाँ पर पासवर्ड को सेव करने का पॉपअप आता है। यदि उसको आपने यस कर दिए हो और ऑन कर देते हैं तो यहाँ पर आपका पासवर्ड सेव रहता है। तो दोस्तों अब मेरा पासवर्ड भी सेव नहीं है, तो उसके लिए सिंपल से यहाँ पर ऊपर के साइड में फिर से जाएंगे और यहाँ पर देखिए दोस्तों पासवर्ड का ऑप्शन है। उसी के जस्ट नीचे में देखिए दोस्तों रिकवरी फ़ोन और रिकवरी जीमेल का ऑप्शन है। यदि दोस्तों आप पासवर्ड भूल गए हैं तो आप अपना जब भी जीमेल आईडी बनाएंगे तो वहाँ पर से एक मोबाइल नंबर मांगते हैं, तो वहाँ पर मोबाइल नंबर के थ्रू आप पासवर्ड को चेंज कर सकते हैं या तो रिकवरी मेल के थ्रू भी आप पासवर्ड को चेंज कर सकते हैं। बट दोस्तों यहाँ पर मेरा ना तो रिकवरी ईमेल आईडी है और ना ही रिकवरी मोबाइल नंबर है, तो सिंपल से मैं पासवर्ड में सेव क्लिक करता हूँ। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर एंटर your password का ऑप्शन दे रहा है, बट दोस्तों मेरा पासवर्ड चेंज करना है, पासवर्ड पता भी नहीं है, तो यहाँ पर फॉरगेट पासवर्ड में क्लिक करूँगा। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर स्क्रीन लॉक का ऑप्शन दिखा रहा है, तो इसको कंटिन्यू कर लेना है। इस तरह से आपको अपने स्क्रीन लॉक को ओपन कर लेना है। चलिए दोस्तों मैं स्क्रीन लॉक को ओपन कर लेता हूँ। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर मैं जैसे ही क्लिक किया पासवर्ड, यहाँ पर न्यू पासवर्ड और यहाँ पर कंफर्म न्यू पासवर्ड, यानी कि दोस्तों आप अपने मोबाइल में ही लॉगिन है पहले से ही जीमेल आईडी में और उसी ईमेल आईडी का आप पासवर्ड को भूल गए हैं तो आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, ना तो आपको रिकवरी मेल आईडी मांगेगा और ना ही रिकवरी मोबाइल नंबर मांगेगा। सिंपल सा आपको यहाँ पर न्यू पासवर्ड आप बनाने का ऑप्शन दे देगा और यहाँ पर कंफर्म न्यू पासवर्ड बना के आपको यहाँ पर चेंज वाले पासवर्ड में क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपका जो ईमेल आईडी और गूगल आईडी का पासवर्ड चेंज हो जाएगा। दोस्तों I hope आज की वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और इसी तरह का आप नया नया वीडियो देखना चाहते हैं सो गाइस हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं एक और नए वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।